हेलो दोस्तों, techno ruhez में आपका स्वागत है। आज की tech news शुरू करते हैं। कल के पोल की बात कर लेते हैं दोस्तों। मैंने पूछा था कि हमारी tech news जो होती है उसमें जो फनी कंटेंट्स हम देते हैं वो तो 3 साल से दे रहे हैं, तो क्या वो आपको कॉपी लगता है? तो लगभग से दोस्तों 80,000 लोगों ने वोट डाला, उसमें से 93% लोग बोलते हैं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप लोगों ने तमाचा नहीं, सुनिएगा गौर से, आप लोगों ने तमाचा नहीं। वाह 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 वाह, thank you thank you thank you. बस यही सुनना चाहता रहा दोस्तों आपसे। जो जेन्युइन फॉलोअर्स है मेरे, जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है कि मेरा कंटेंट कैसा होता है और कैसे हम काम करते हैं, मेहनत करते हैं। और ये आज की tech news, कल की tech news संभाल के रखेंगे हम, हमारा सबूत है ये। <laughs> एनीवेज दोस्तों, आज का पोल बहुत ही इंटरेस्टिंग है और थोड़ा जरूरी है कि हम दोस्तों जो अभी 10 जून के बाद से ये पोल वगैरह का सिस्टम खत्म हो जाएगा, तो हम हमारा जो पोल होगा वो कैसे करें, कम्युनिटी सेक्शन में रखें या नीचे कमेंट सेक्शन में आपसे सवाल पूछो और आप मुझे कमेंट सेक्शन में जवाब दे दे, जैसा भी लगता है दोस्तों। यहां पर पोल रखता हूं, वोट डाल के बताइएगा, क्योंकि 10 जून के बाद से कोई ना कोई जुगाड़ तो करना ही पड़ेगा। वैसे गर्मा गर्म tech news लेके आ गया हूं। लाइक्स दोस्तों बढ़ा देते, खूब सारे लाइक्स कर दीजिए और फटाफट से आज की tech news शुरू करते हैं। तो पहले खबर की बात करेंगे, शुरुआत करते हैं यहां पर टिकटॉक से। टिकटॉक दोस्तों आपको तो बताइए काफी दिनों से आजकल मशहूर है, हालांकि बदनाम वाला मशहूर मैं इसको वैसे बोल सकता हूं। और आप सभी लोगों का योगदान था कि 4.5 स्टार से वो सीधा 1.2 पर आ गया था, मतलब मिलियंस ऑफ लोग गए थे प्ले स्टोर पर और टिकटॉक को 1 स्टार रेटिंग दिए थे। लेकिन कल रात के बाद से और आज सुबह में दोस्तों अचानक से जो रेटिंग थी वो 1.2 से 1.6 पर आ गई है। जी हां, अचानक में भयानक हो गया। यहां पर बताया जा रहा है कि गूगल ने रातों रात दोस्तों जो फेक अकाउंट बना के जानबूझ के जिन्होंने रेटिंग्स दिया था, जो भी रीजन था, मिलियंस ऑफ जो रिव्यूज थे उनको डिलीट कर दिया। इसलिए जो 1.2 से जो रेटिंग थी वो सीधे 1.6 पर आ गई। देखिए बात ये दोस्तों, इतने दिनों से हम यूट्यूब टिकटॉक यूट्यूब टिकटॉक कर रहे हैं, पागलों की तरह यहां पर लड़ाई कर रहे हैं। मैंने भी पहले आपको बताया था इसके बारे में। लेकिन इससे अगर एक कंक्लूजन की बात करें तो यूट्यूब को कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ना टिकटॉक को कुछ फर्क पड़ता है। अब देखते हैं दोस्तों, इसका 1.2 से 1.6 हुआ या अब उसके ऊपर जाता है या वापस लोग उसको योगदान करके नीचे लेके आते हैं, ये तो आगे चल के ही पता चलेगा। तो यहां पर दोस्तों इन्फिनिक्स की तरफ से खबर आ रही है, इन्फिनिक्स हॉट 9 और हॉट 9 प्रो इंडिया के अंदर दोस्तों बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाले हैं। इस महीने की एंड में मुझे लगता है कि वो आ जाएगी। और उन्होंने एक नया टीजर छोड़ दिया है जहां पर बताया जा रहा है कि 23 मई से वो इन फोन्स की स्पेक्स वगैरह रिवील करना शुरू कर देगी। जी हां, वैसे फोन की झलक भी उन्होंने दिखा दी, पीछे आपको क्वाड कैमरा दिख रहा है, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी पीछे की तरफ है, और इसके अलावा बहुत सारी चीजें इसमें होगी। बड़ी डिस्प्ले होगी, I think HD+ की पंच होल वाली डिस्प्ले होगी, और क्या होता है उसके अलावा खास वो तो हमें थोड़े टाइम में पता चलेगा। वैसे फोन तो मेरे पास आ गए, दोनों आ गए, हॉट 9 और हॉट 9 प्रो। इसके अनबॉक्सिंग आपको थोड़े दिनों में मैं आपको दे दूंगा। वैसे आप मुझे बताइए दोस्तों, इन्फिनिक्स हॉट 9 या हॉट 9 प्रो में क्या आप एक्साइटेड है? जो प्राइस काफी वैसे एग्रेसिव रखेंगे वो लोग, लेकिन फिर भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहां पर दोस्तों जियो की तरफ से खबर आ रही है, वही खबर आ रही है फिर से दोस्तों, एक और कंपनी ने जियो में इन्वेस्टमेंट किया है, थोड़ा बहुत स्टेक एक्वायर्ड किया है। मतलब इसको मिला कि 5 कंपनीज हो गई है। पहले फेसबुक था, फिर सिल्वर लेक, उसके बाद विस्टा, फिर जनरल अटलांटिक और अब आया है KKR।
वो आईपीएल वाला कोलकाता नाइट राइडर्स नहीं है, ये यूएस की एक कंपनी में उसकी बात कर रहा हूं। और 11,500 करोड़ का इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। इन पांचों कंपनी का मिला के जियो के पास अब 78,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट हो गया है। लगभग उनको 1.5 लाख करोड़ तक पहुंचना है, जितना उन पर कर्जा है उसको उनको खत्म करना है। खैर दोस्तों, इतने दिनों से तो मैं आपको बता ही रहा हूं कि इसने इन्वेस्ट किया, उसने इन्वेस्ट किया। आप मुझे बताइए दोस्तों, क्या ये चीज सही हो रही है? बार बार बाहर की कंपनी जो आ रही है वो जियो में इन्वेस्ट कर रही है या जो भी स्टेक एक्वायर कर रही है, वो आप मुझे जरूर से कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहां पर दोस्तों आईकू की तरफ से खबर आ रही है। iQOO I can't stop myself, I am sorry. लेकिन दोस्तों iQOO Z1 आपको पता है अभी रिसेंटली दोस्तों चाइना में लॉन्च हुआ था MediaTek 1000 plus वाले प्रोसेसर के साथ में। और अब दोस्तों बताया जा रहा है कि iQOO ने एक नया ट्रेडमार्क फाइल कर दिया है अपने U series वाले स्मार्टफोन के लिए। iQOO U1 करके एक स्मार्टफोन है जिस पर मुकुल शर्मा ने ट्वीट किया है और ये सिर्फ नाम निकल कर आया है। और ये भी एक स्मार्टफोन होगा दोस्तों जो iQOO की तरफ से हमें देखने को मिलेगा। इंडिया में तो iQOO खाली 3 आया है, हम तो Neo 3 का भी वेट कर रहे हैं, हम तो iQOO Z1 का भी वेट कर रहे हैं, और ये U1 आ गया जो हमें चाइना में देखने को मिलेगा। इतना खून चूसते हैं लोग कि मैं आपसे यहां पर क्या बताऊं। MediaTek का एक भी 5G processor हमें इंडिया में देखने को नहीं मिला। स्नैपड्रैगन का तो आ गया, लेकिन MediaTek के लिए हम वेट कर रहे हैं। वैसे क्या लगता है दोस्तों इस iQOO u1 के बारे में, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहां पर दोस्तों Amazon की तरफ से खबर आ रही है और फाइनली दोस्तों Zomato और Swiggy को टक्कर देने के लिए Amazon ने अपनी फूड डिलीवरी सर्विस जो वो शुरू कर दिया है। यस दोस्तों, हालांकि मार्च में उनका कुछ पायलट प्रोग्राम था, लेकिन अब उन्होंने ऑफिशियली शुरू कर दिया। बेंगलुरु से शुरू होगा और कुछ सेलेक्ट पिन कोड से वहीं पर हो रहा है और एकदम हाई क्वालिटी या हाई स्टैंडर्ड हाइजीन वाली जो रेस्टोरेंट्स है उन्हीं को वो लोग एलिजिबल कर रहे हैं। और इस टाइम पर तो वैसे खासकर जरूरत है। और बेंगलुरु में बेलंदूर हरालूर मराठली, सॉरी जो बेंगलोर में रहते हैं मुझे इतना प्रोनाउंस करना अच्छे से नहीं आता है, 6.5 बिलियन डॉलर का उन्होंने खर्चा किया है। अभी इस पे देखते हैं कि आगे कहां का इसको वो शुरू करते हैं। मतलब सबको सब कुछ करना है। कोई फूड सर्विस शुरू कर दिया तो हम भी करेंगे, कोई ईयरफोन्स निकाला तो हम भी लाएंगे, टीवी लाया तो हम भी टीवी लाएंगे। कुछ बचा ही नहीं है। किसको क्या करना है किसी को कुछ नहीं पता है, हमको क्या करना है हमको कुछ नहीं पता है, लेकिन सबको सब कुछ करना है। तो यहाँ पे दोस्तों व्हाट्सएप की तरफ से खबर आ रही है और व्हाट्सएप दोस्तों एक ऐसा मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है ना, ये आए दिन कुछ ना कुछ करता रहता है। अब दोस्तों व्हाट्सएप QR code वाले फीचर पर काम कर रहा है जो आपके फोन्स की सेटिंग्स में पाया जाएगा। और फिलहाल के लिए दोस्तों ये बीटा में 2.206028 वाले वर्जन के अंदर देखा गया है। और ये दोस्तों क्या होगा कि आपके फोन में जो आपके व्हाट्सएप के अंदर जो QR code होगा, दूसरा बंदा कोई भी स्कैन करेगा डायरेक्टली आपका कॉन्टैक्ट वो सेव कर सकता है, या आप किसी को भेज दो या आप किसी को दिखा दो, उसने स्कैन किया और वो कॉन्टैक्ट सेव कर सकता है। जहां तक मुझे ऐसा लगता है ये चीज गड़बड़ वाली है, क्योंकि आपको तो पता ही है आज का जमाना ठरकियों वाला है। <laughs> कहीं गलती से उन्होंने कोई लड़की का QR code उनके हाथ लग गया या उन्होंने कोई लड़की को यूज करते हुए देख लिया और गलती से उसने अगर QR code खोल दी तो ये यूं मारा, देखो स्कैन मारा, कल्टी, समझ रहे? तो ठरकी अलर्ट, इसलिए मैं सोच रहा हूं कि ये चीज गलत है, जो शायद इस पर व्हाट्सएप को सोचना चाहिए। तो यहां पर दोस्तों OnePlus की तरफ से बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर आ रही है। इंडिया में दोस्तों OnePlus ने PUBG mobile के साथ में पार्टनरशिप कर दिया है और एक नया टूर्नामेंट अनाउंस कर दिया है। इसको बोलते हैं डोमिनेट। डोमिन लिख दिया है और 8 मार दिया शॉर्ट फॉर्म में, तो ये होता है डोमिनेट। और इसकी रजिस्ट्रेशन आज से शुरू हो गई है 22 मई से। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, अगर आपको इंटरेस्ट है आप वहां से जाके देख लीजिए। और बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन है, उनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। वैसे 2 जून से ये शुरू हो जाएगा शाम के 6 बजे से। आपको इसमें प्रो गेमर्स मिलेंगे जो पबजी में प्रो है वो, और साथ में इंडियन क्रिकेटर्स, इनके साथ में आपको खेलने का मौका मिलेगा अगर रजिस्टर करते हैं और अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो। इसमें दोस्तों काफी सारे मैच वो लोग खेलेंगे। यहां पर 3 मैच का जिक्र किया गया है और साथ में इसमें मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर्स को भी हर मैच में देखा जाएगा। अगर वो अच्छा परफॉर्म करता है तो उसको oneplus 8 Pro वो लोग गिफ्ट भी देंगे। जी हाँ, तो अगर आपको चाहिए सब कुछ क्रिकेटर्स के साथ खेलना है, प्रो गेमर्स के साथ में खेलना है, तो जाइए रजिस्टर कर लीजिए और क्या पता आप उसमें से लकी हो जाए। तो यहां पर दोस्तों Oppo और Xiaomi के बीच में जो ट्रांसमिशन अलायंस हुआ था ना फाइल ट्रांसफर का, जैसे कि Xiaomi का Mi share है, Oppo का Oppo share है, आप इन दोनों के बीच में हाई स्पीड में फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं वाईफाई और ब्लूटूथ के जरिए, और 20 MB पर सेकंड की स्पीड मिलती है और ये सब कुछ नेटिव होता है, इसमें कोई थर्ड पार्टी ऐप की आपको जरूरत नहीं पड़ती है। अब इस ट्रांसमिशन अलायंस में और भी सारी कंपनी ने ज्वाइन कर लिया है, ब्लैक शार्क, मीजू, OnePlus और Realme। जी हाँ, अब इन्होंने भी ज्वाइन कर लिया है और इनके बीच में भी दोस्तों आप हाई स्पीड में फाइल ट्रांसफर कर सकते हैं without any third party app और फुल स्पीड के अंदर। वैसे इसके बारे में दोस्तों आपका क्या ख्याल है, आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहां पर दोस्तों Xiaomi की तरफ से खबर आ रही है और पहले तो आपको बता दूं इंडिया में दोस्तों Redmi का जो ट्रू वायरलेस ईयरफोन्स आने वाला है 26 मई को, उसके साथ में दोस्तों एक और नया प्रोडक्ट Xiaomi launch करेगा और ये मन्नू कुमार जैन ने ट्वीट किया, इस पर लंबा चौड़ा भाषण दे दिया है और इससे देख के तो यही लग रहा है कि वो एक स्क्रू ड्राइवर की बात कर रहे हैं। जी हाँ, Xiaomi का आपको स्मार्ट स्क्रू ड्राइवर मिलेगा जो इंडिया में भी आएगा और ये टीजर से भी हमें यही लग रहा है। तो सिर्फ Redmi का वो ट्रू वायरलेस ईयरफोन नहीं होगा, उसके साथ में ये भी आएगा और पता नहीं और क्या क्या वो लोग लेके आएंगे। हालांकि मेरे पास आ गया है वो Redmi का, बड़ा छोटा सा बॉक्स है लेकिन काफी इंटरेस्टिंग है, देखेंगे आपको 26 तारीख को उसके बारे में बताएंगे। और इतना ही नहीं दोस्तों, चाइना के अंदर बताया जा रहा है कि Xiaomi अपने Redmi Note H series वाले स्मार्टफोन्स को लॉन्च करेगा। अब बात यह दोस्तों कि गैजेट से हमें यह पता चल रहा है, जहां पर उन्होंने ऐसा बताया कि Redmi Note जो H series आएगी उनमें MediaTek 1000 plus वाला प्रोसेसर होगा या फिर Snapdragon 865 वाला प्रोसेसर होगा। मतलब एक फ्लैगशिप Note series वो लोग चाइना में लॉन्च करने की प्लानिंग कर रहे हैं और साथ में उसमें आपको 144 हर्ट्ज की हायर रिफ्रेश रेट वाली स्क्रीन भी मिलेगी। तो मुझे लगता है ये शायद कोई नई सीरीज होगी Redmi की, जो पहले डिजिटल चैट स्टेशन ने भी इस पर कंफर्मेशन दिया था। देखते हैं दोस्तों, मैं काफी एक्साइटेड इस फोन के लिए, क्या खास होता है इसमें आएगा, मैं आपको जरूर इसके बारे में बता दूंगा। तो यहां पर दोस्तों Realme की तरफ से आज दो इंटरेस्टिंग खबर निकल कर आ रही है। पहली तो दोस्तों ऑफिशियल है, जहां पर कल मैंने आपको बताया ना, लीक दिया था Realme TV के रिमोट के बारे में, मैंने आपको एक्सक्लूसिव फोटोज वगैरह बताए थे जो सबसे पहले हमने बताया था।
उसके बारे में आज माधव शेठ ने ट्वीट कर दिया और उन्होंने उस रिमोट को एकदम खुले में दिखा दिया। आप देखेंगे सोफे पे बैठ के मस्त आराम कर रहे हैं, हंस रहे हैं, किसको देख के पता नहीं, और हाथ में उनके पास रिमोट है और सेम टू सेम वही है दोस्तों जो मैंने आपको यहां पर कल दिखाया था। <laughs> अभी उनसे पूछा ना ये फोटो किसने दिया उनको। <laughs> छोड़ो दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों Realme X3 जो सीरीज आ रही है इनमें दोस्तों आपको स्नैपड्रैगन 765G और स्नैपड्रैगन 855 प्लस वाला प्रोसेसर मिलेगा। ये खबरें निकल कर आ रही है। या तो X3 जो होगा मुझे लग रहा है उसमें स्नैपड्रैगन 765G होगा और जो X3 जो सुपर जूम है I think उसमें स्नैपड्रैगन 855 प्लस वाला प्रोसेसर मिलेगा, उसकी प्राइस थोड़ी ज्यादा होगी। और जो X3 में 765G होगा उसकी प्राइस अराउंड 20,000 होगी और वो शायद 5G phone बन के इंडिया में आ सकता है। ये लीक मुझे अभी मिली है, बाकी कंफर्मेशन नहीं है। जब कुछ होगा तो आपको उसके बारे में बताऊंगा। क्या आपको बताइए दोस्तों, इंटरनेट जब आया था और सबसे पहला फोटो इंटरनेट पर कौन सा अपलोड हुआ था? ये वाला। बस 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 ओ भाई बस जितना उतना ही है, ज्यादा नहीं देखो। ये सबसे पहला फोटो अपलोड हुआ था। तो आज की न्यूज़ पे करता हूं, उम्मीद करता हूं आपको आज की न्यूज़ पसंद आएगी। अगर आपको पसंद है आप जरूर से वीडियो को लाइक करिए, नीचे वाला वीडियो नहीं देखा तो जरूर से जाके देखना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then, have a great day and always keep smiling.